हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, कैसे हैं सब? मैं आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, हैप्पी होंगे, हेल्दी होंगे और मज़े में होंगे। और आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने dailyvlog में और अपने होम में। और आज दोस्तों तारीख है चौदह फरवरी, दिन है बुधवार, और यहाँ पर जो है सुबह सुबह छः बजे से मैं अपने ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ। और मैं जो है उठी थी वही साढ़े पाँच बजे, फिर उठ के थोड़ा सा जो है गैलरी में टहली, ब्रश किया और यहाँ पर जो है रख दी है चाय। चाय से पहले थोड़ा सा पानी गर्म कर लिया है और आज जो है एक जगह जाना भी है, लेकिन उससे पहले जो भी घर के सारे काम हैं वो निपटाने के बाद ही जाऊंगी, मतलब दोपहर की तरफ। तो अभी देखिए यहाँ पे थोड़ा सा जो है पानी गुनगुना करके पी लिया है और साथ में चाय रख दी है। और ये जो बर्तन है यहाँ पे रात के धुले हुए, तो सबसे पहले मैं इनको लगा दूँगी। बर्तन देखो जब अपनी जगह पे लगे होते हैं तो हमें ज़रूरत जब पड़ती है तो फिर ढूंढने की ज़रूरत नहीं होती है। और पहले यहाँ पर मैंने रखा था बड़ा सा बकेट, बर्तन धुल के रखती थी, लेकिन उस बड़े से बकेट को रखने से किचन काउंटर पे बिल्कुल भी जगह नहीं होती थी, तो फिर मैंने वहाँ पे हटा के छोटा जो है बकेट रख दिया है। वो बड़ा वाला बकेट मैंने नीचे रख दिया है, नीचे दिख रहा होगा येलो कलर का, तो इसको मैंने हटा दिया है। और अभी जो है बर्तन लगा के फिर चाय पी ली बैठ के, उसके बाद आ गई हूँ। पहले नंबर में मैंने गेहूँ भिगो दिए हैं। ये जो गेहूँ है तो इनमें मिट्टी बहुत ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा है, मतलब बहुत ज़्यादा मिट्टी है गेहूँ में। तो फिर आज मैंने इनको सुबह सुबह भिगो दिया कि चलो जब तक मैं घर के साफ़ सफाई जो भी काम है वो सारे करूँगी, तब तक ये जो गेहूँ है फूल जाएंगे अच्छे से, साथ में इनकी मिट्टी भी जो है गल जाएगी। बहुत मिट्टी है गेहूँ में इस बार, मतलब पिछले बार के गेहूँ में तो बहुत ज़्यादा मिट्टी है, साथ में कूड़ा भी है। तो कई बार मैं पंखा लगा के साफ़ करती हूँ, लेकिन आज मैंने ऐसे ही जो है टब में भिगो दिए हैं गेहूँ। और उसके बाद यहाँ पे जो कपड़ों का ढेर रखा था स्टूल पे, तो ये सारे कपड़े भी मैं इसी में जो है भिगो दूँगी। मशीन में पड़े हैं पापा जी के कपड़े, पापा जी ने कल शाम में डाले थे, तो अभी जो है पड़े हैं, इस वजह से मैंने यहाँ पे बाल्टी में भिगो दिए हैं। और आज जो है गांव भी जाना है, गांव में हुई थी दो दिन पहले शादी, तो आज जो है भात है, मुंह दिखाई है, और मैं जो है गांव जाऊंगी दोपहर की तरफ, तो आप लोग भी बने रहिएगा ब्लॉग में, आप लोगों को भी लेकर के चलूँगी। और जो है दुल्हन की मुंह दिखाई ही होगी तो मैं दुल्हन भी दिखाऊंगी अगर दिखा पाई तो। लेकिन उससे पहले यहाँ पर जो भी मेरे सुबह के काम हैं उनको मैं फटाफट निपटा लेती हूँ। तो सबसे पहले जो है रूम में जा कर के बिस्तर सही किया है, बिस्तर सही करने के बाद फिर यहाँ पर जो है झाड़ू लगानी शुरू कर दी है और शुरुआत जो है किचन से ही की है। और देखो सुबह हमारे जो काम होते हैं अगर वो फटाफट हम निपटा लेते हैं तो बहुत ज़्यादा जो है सुकून मिल जाता है। लेकिन जिस दिन कहीं जाना होता है तो उस दिन हम और भी जल्दी करते हैं। मेरा तो यही है, जिस दिन मुझे कहीं जाना होता है तो उस दिन मैं जो सुबह के काम है और जितने मतलब जितनी जल्दी हो सके मैं फटाफट निपटाने की कोशिश करती हूँ। देखो कहीं जाना नहीं होता है तो टेंशन नहीं होती, लेकिन जब जाना होता है और फिर हमारे घर के काम जो होते हैं वो फिर पड़े रहते हैं तो फिर एक चिंता सी लगी रहती है कि हाँ भाई ये भी काम करना है, वो भी काम करना है और जाना भी है। तो ये हो जाता है ना, मतलब मेरे साथ होता है। अगर मुझे कहीं जाना होता है तो मैं जल्दी, मेरे जितने भी काम हैं वो सारे हो जाते हैं। और फिर मैंने सबसे पहले जो है फटाफट पूरे घर में झाड़ू लगा दी है गैलरी में। और ये देखो डुग्गू बैठा है साथ में, ये जो है पीछे पीछे ही घूमता रहता है, ये जो है यहाँ पे बैठे बैठे देख रहा है कि मैं क्या कर रही हूँ। और जब भी मैं डस्टबिन में कूड़ा भर करके रख देती हूँ तो ये शैतान पूरा डस्टबिन जो है गिरा के फैला देता है। तो यहाँ पे जैसे ही कूड़ा मैंने भरा, भर के मैं बाहर फेंक के आ गई हूँ। और अभी जो है नीचे झाड़ू लगा करके फिर आ गई हूँ ऊपर वाली छत पे। तो इधर वाली छत पे जो है झाड़ू लगाऊंगी, गेहूँ धुल के फैलाऊंगी। तो गेहूँ बिल्कुल ऊपर वाली छत पे फैलाती हूँ। और ये देखो ये शैतान आ गया, तो ये झाड़ू भी नहीं लगाने देगा। और ये जो छत है इधर की, तो यहाँ पे टंकी इधर रखी है, तो जब भी टंकी ओवर हो जाती है तो पानी गिरता है, ये छत पूरी साफ़ हो जाती है। लेकिन फिर भी धूल मिट्टी है। यहाँ पे देखो पाइप के नीचे मिट्टी जम गई है, साथ में उसमें घास भी जम गई है। तो यहाँ पे इस वाली छत पे झाड़ू लगा दूँगी गेहूँ फैलाने के लिए। और जिस दिन गेहूँ वगैरह कुछ ऐसा धुलना होता है तो उस दिन मौसम बड़े नखरे दिखाता है। अभी जो है सुबह सुबह धूप तो नहीं निकली है, बादल है, लेकिन आज पूरा दिन धूप बहुत हल्की निकली। जैसे बादल होते हैं तो फिर हल्की धूप निकलती है, तो बिल्कुल जो है बादल वाली हल्की बदली वाली धूप निकली। तो यहाँ पे जो है ऊपर झाड़ू लगा के फिर आ गई। बड़ा जो है मन मायूस हो गया था। सुबह सुबह गेहूँ मैंने भिगो दिए तो ये बोल रहे थे कि कहीं बारिश ना हो। जो है सुबह काफ़ी देर बाद धूप निकली थी, वही एक डेढ़ बजे के आसपास निकली थी। तो फिर मैंने कहा चलो देखना, देखती हूँ, मतलब देखना तो है ही, अब अब तो भिगो दिए हैं, धुलने तो हैं। तो फिर मैंने कहा चलो देखा जाएगा। और यहाँ पे नीचे आकर के फिर मैंने डस्टिंग शुरू कर दी है। तो इस वाले फ्रिज का कवर भी हटा दिया है। इस वाले फ्रिज का कवर जो है हल्का क्रीम कलर का है, तो बहुत जल्दी जो है धूल पड़ती है, गंदा हो जाता है। और मैरून वाले का उस पर फ्रिज पे कवर पहले था प्लास्टिक का, फिर वो फट गया, उसके बाद मैंने दोबारा लिया भी नहीं। और अभी जो है आ गई हूँ यहाँ पे अपने कमरे में डस्टिंग करने के लिए। तो ड्रेसिंग टेबल सुबह मैंने सभी जो है सारी चीज़ें हटा के पोंछी थी, तो अभी बस खाली कपड़ा लगा दिया है। और जब भी मैं डस्टिंग करती हूँ तो मैं, मेरी एक आदत है, जो भी कपड़ा मैं लेती हूँ तो उसी कपड़े से मैं अपने रूम में जो भी चीज़ें हैं सारी पोंछ देती हूँ, बस उसको बीच बीच में मैं धुलती रहती हूँ।
मतलब बीच बीच में उसको मैं धुल लाती हूँ और बस जो है उसी कपड़े से, ये नहीं कि मैं चार कपड़े रखूँ, इसको पोंछने के लिए अलग, उसको पोंछने के लिए अलग, बिल्कुल नहीं, मैं एक ही कपड़े से जो है सारी डस्टिंग कर देती हूँ। तो अब उसको जो है बीच बीच में धुलती रहती हूँ, ऐसा नहीं कि धुलती नहीं हूँ, धुल देती हूँ। जो भी जैसे अलमारी पोंछी तो फिर उसको मैं धुल के लाई, फिर जो है ड्रेसिंग टेबल पोंछी, फिर मैं उसको धुल के लाई, तो फिर ऐसे ही पोंछ पोंछ के जो है मैं धुल <laughs> देती हूँ। लेकिन एक आदत होती है ना, बार बार कौन दूसरा कपड़ा लेने जाए। तो यहाँ पे अभी जो है उसी कपड़े से मैंने बेड साफ़ कर दिया है। पीछे जो है चाय का कप रख देते हैं तो उस पर प्लाई पे दाग पड़ जाता है। और उसके बाद इधर जो है खिड़की की टाइल्स हैं ये, इन पे भी धूल बहुत थी तो इनको भी मैंने साफ़ कर दिया है। और फिर उसके बाद यहाँ पर अभी जो है पानी लेकर के आ गई हूँ थोड़ा सा नमक डाल के। तो बस अभी जो है पूरे घर में पोछा लगा दूँगी। और अभी जो है पूरे घर की सफाई कर दी है, उसके बाद नंबर आ गया है गेहूँ धुलने का, तो इनको धुल रही हूँ और इनमें बहुत ज़्यादा मिट्टी थी, इस वजह से मैंने इनको सुबह भिगोया था। और अभी देखो कितना गंदा पानी निकल रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा इनमें मिट्टी थी। पिछले साल के जो गेहूँ थे उनमें काफ़ी मिट्टी थी। जब कहते हैं ना गेहूँ कटने पे आते हैं तो उस टाइम पे हवा चलती है या बारिश हो जाती है तो सारे गेहूँ हमारे लौट जाते हैं खेत में, तो उस वजह से बहुत मिट्टी हो गई थी। और अभी पीछे सर्दियों में जब मैं धुल नहीं पाती थी, धूप नहीं निकलती थी, तो फिर बहुत दिक्कत होती थी इनको साफ़ करने में, पूरा पूरा दिन लग जाता था मिट्टी साफ़ करने में। और आज मैंने यहाँ पे सुबह सुबह इनको भिगो दिया है और भिगोने के बाद खूब अच्छे से रगड़ के साफ़ किए हैं। और अभी देखो हसबैंड की हेल्प से छत पे लेके आई हूँ, टब वाले गेहूँ ये उठा के लाए और बाल्टी के जो गेहूँ थे वो मैं उठा के लाई। अकेले जो है बनता नहीं है और भीगे वाले गेहूँ जो होते हैं वो वज़न हो जाते हैं। और अभी जो है सुबह के आठ बज रहे हैं लेकिन धूप बिल्कुल नहीं निकली है। और यहाँ पे मैंने गेहूँ डाल दिए हैं तो हल्की जो है हवा चल रही थी, इस वजह से मैंने कहा चलो फटाफट जो है फैला दूँ ताकि हवा लग जाएगी, वरना भीगे गेहूँ जो होते हैं वो फूल जाते हैं फिर। और डर भी लग रहा था कि कहीं बारिश ना हो जाए, बूंदाबांदी जो मुझे फिर जो है उठाने पड़े, इधर से उधर करने पड़े, ऐसे में बहुत दिक्कत हो जाती है। लेकिन फिर जो है शुक्र मनाओ बारिश नहीं हुई थी और जो है हवा भी चल रही थी, जिसकी वजह से यहाँ पे मैंने फैला दिए हैं। और गेहूँ डालने के बाद नीचे आ गई हूँ तो इधर जो कपड़े मैंने भिगो के रखे हैं तो पापा जी के कपड़े जो है मशीन से निकाल लिए थे, फिर उसके बाद डाल दिए हैं अपने कपड़े। और इधर जो भी सारा सामान पड़ा है वो सारा धुल के रख दिया है, टब वगैरह। और उसके बाद यहाँ पे ये जो वाश बेसिन है इसको भी साफ़ किया है और साफ़ करने के बाद अभी यहाँ पे जो पूरी गैलरी है तो इसको भी मैं पानी खींच के फिर जो है पोछा लगा दूँगी।
इधर जो है पानी, इधर जो है जब भी जैसे कपड़े धुलो या फिर कुछ भी धुलो तो इधर पूरी जो है गैलरी में पानी पानी हो जाता है। और अभी जो है पूरी गैलरी में पोछा लगाने के बाद फिर मैं आ गई हूँ किचन में। तो रात में भिगोए थे छोले, मतलब काले वाले छोले और सफ़ेद वाले मिक्स करके, फिर इनको यहाँ पे रख दिया मैंने उबलने के लिए। और जब तक छोले उबले तब तक मैं नहा करके फिर आ गई हूँ। और नहा के आने के बाद सबसे पहले जो है मंदिर में जोत लगा दी है। तो देखिए अभी जो है आ गई हूँ फिर से किचन में, छोले रख के गई थी तो नहाने से पहले छोले भी जो है बॉयल हो गए हैं। और उसके बाद यहाँ पर मैं तड़का लगा रही हूँ और जैसे ही मैंने तड़का डाला वैसे पहली छींट जो है मत्थे पे गिरी, आँख पे हल्की सी मतलब बच गई और दूसरी हाथ पे गिरी। तो जल्दी जल्दी में यही होता है, देखो थोड़ी जो है मुझे जल्दी भी थी कि चलो फटाफट मैं बना दूँ, मुझे जो है जाना भी है तो तैयार भी होंगी। और यहाँ पर ये जो छोले हैं बॉयल हो गए हैं तो इनको भी हल्का सा मैंने मैश कर दिया है। और ये देखिए प्याज टमाटर भी अच्छे से भुन गया है तो उसके बाद मैंने उसमें डाल दिए हैं मसाले। और मसाले जब पक गए हैं तब यहाँ पे मैं डाल दूँगी ये मैश किए हुए छोले। तो खाने में जो है बन रहे हैं सिर्फ छोले चावल बनाए हैं और ऊपर से मैंने थोड़ा सा जो है आमचूर पाउडर डाला है। छोले जो होते हैं उनमें हल्की सी खटास अच्छी लगती है, हल्के से खट्टे हों तो अच्छे लगते हैं चटपटे, और ये बने भी बहुत अच्छे थे। तो ऊपर से देखिए मैंने हरा धनिया डाल दिया है। तो यहाँ पे जो सब्जी है वो फटाफट बन गई है और अभी जो है कुकर खाली मतलब धुल के और फिर उसमें मैं चावल रख दूँगी। तो यहाँ पे ये देखिए सब्जी जो है वो तैयार हो गई है। और उसके बाद मैंने चावल रख दिए। चावल रखने के बाद में जो भी थोड़ा बहुत हमारा किचन गंदा हो जाता है तो उसको मैंने साफ़ किया, जो बर्तन एक दो गंदे हुए वो साफ़ किए। उसके बाद यहाँ पे पूरा किचन काउंटर साफ़ करके फिर अभी जो है मैं तैयार भी होने जाऊँगी। जो है जाना है तो इस वजह से थोड़ा सा टाइम भी लगता है तैयार होने में भी। और अभी जो है टाइम हो रहा है वही लगभग एक डेढ़ बज रहे हैं, देखा नहीं है लेकिन लगभग इतना ही टाइम है। और यहाँ पर जो है मैं तैयार हो गई हूँ, ये भी तैयार हो गए हैं, ये तो अभी जो है नहा के आए हैं। और यहाँ पर मैंने साड़ी पहनी है, तो ये वाली साड़ी मेरी मौसी ने दी थी, अभी नवंबर में मौसी की पोती का मुंडन हुआ था तब मौसी ने दी थी मुझे। जो है इसका कलर बड़ा अच्छा लगता है साड़ी का। और ये देखिए इन्होंने सेंट डाल दी, अपने डाल रहे थे। मुझे जो है सेंट की महक से थोड़ी सी जो है प्रॉब्लम है, सर पे चढ़ती है फिर सर दर्द शुरू हो जाता है। हमारे गांव में है आज है भात और मुंह दिखाई। तो चलिए आप लोगों को फिर से जो है एक बार लेकर चलती हूँ अपने गांव। अभी तो मैं गई थी, आ, कौन सी तारीख को गई थी? हाँ दस फरवरी को। और आज कितनी तारीख है?
चौदह फरवरी।
हाँ चौदह फरवरी है।
झूठ मत बोलो पापा के साथ वैलेंटाइन नहीं जा रही हो।
<laughs> वैलेंटाइन डे नहीं, आज चौदह फरवरी है, मुझे ध्यान भी नहीं है। जो मनाते हैं देखो उनको ध्यान रहता है, यहाँ तो कोई मनाता नहीं। और ये खा रहा है चावल और छोले चावल इसको दिए मैंने, ये देखो ये खा रहा है। और मैं जा रही हूँ हसबैंड के साथ में। बाय।
और अभी जो है गांव पहुंच गई हूँ तो ये देखिए गांव में हो रही है ख़रीदारी। तो मैंने कहा चलो मैं आप लोगों को भी दिखाती हूँ। जो है टोय रिंग है, लेकिन ये उसके नहीं थे, मतलब चांदी के नहीं थे, ये जो उस तरीके से आर्टिफिशियल आती है चांदी उसके थे। और अभी जो है मैं जा रही हूँ जहाँ पे मुँह दिखाई है। तो अगर देखो हर जगह पे वीडियो बनाना अच्छा नहीं लगता, अगर मैं बना पाई तो आप सबके <laughs> साथ शेयर करूँगी। अजीब लगता है दूसरे के घर में ब्लॉग बनाना, सबको नहीं पसंद होता है देखो। लेकिन फिर यहाँ पर जो है किसी ने बुरा नहीं माना था।
सबको।
नहीं सबको ना इधर, सबको ना इधर, हमारो इधर है खाली।
हाँ ते ठीक
हम्म, भाई हमके दुल्हन दिखाई दी तो तुम लोग देख लो, आ जाओ।
ले।
आप लोग भी दुल्हन देख लो। शिल्पी तो पहचाने में नहीं आई रही। हम हाँ पहचान नहीं पाओ, हमने बहुत दिन बाद देखो तो भाई, अब की बहुत दिन बाद देखो ना।
तुम्हारे यार दिन ही जाती है।
हाँ शादी भाई, शादी भाई के पहले देखो रहा तब से नहीं था।
ये दुल्हा लेके आई। बताइए भाई चोरी।
नहीं भाई तुम लोगों ने मालूम हुई है।
कहीं भी वाले थे कहीं दी थे बदली भाई तुम पीछे ही डिब्बा ऐसो
अच्छा इधर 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 देखो, इधर रोयो ना, इधर देखो देखो। अच्छा नहीं रो नहीं जा, ओ रो नहीं जा, तुम तो रोई रहे हो। इधर देखो, इधर देखो।
आवा ना ये ना आवा ना
हाँ रोई रहे देखो।
अब ये भटकी ही ना।
हाँ चुप आए लो। हाँ इनकी मम्मी देखो चली गई खेत तक चारा लेने, देखो रोई रहे।
क्या पेती नहीं जैसे और अब मम्मी की मारे का होती आवती है भाई।
हाँ नहीं भाई आए जाए जल्दी।
अंशु देखी देख खूब हंसी है।
हम्म अपनी बिटिया के देखे हो जाए।
कहीं का?
यही ऊपर वाली खाले खराब है वही ना तोड़े।
पता नहीं है तोड़ी है बढ़िया बन पन्नी का लैया वो तू है डराई लियो।
अरे यही खड़ी तो।
हाँ वही ये पन्नी में डाल दो।
अंदर ना ले वो पन्नी।
थोड़ी सब तोड़ने कहाँ है? अच्छा
सब ना अरे लग गई है कौन
क्या का दिन है तनी कहीं खाली तो।
अरे एमा भन्नु भर के पानी लगाए दे अंदर।
हाँ इनमें पानी अच्छा फिर ललचवाओ ना। अच्छा हमें ला, अच्छा हम कई ला ला हमें ला हम खाई ला हमें ला टाफी लाओ। <laughs> आ?
का कही रही है?
और अभी जो है गांव से भी वापस आ गई हूँ। वापस आकर के यहाँ पे देखो चाय रखी है मैंने। कहीं पे भी जाओ, कहीं पे भी जाओ, जैसे कहीं पे भी जाना होता है किसी का, मुझे लगता है सबका हाल यही है। जब हम जाते हैं तो बड़ा हौसला होता है, बहुत जो है तैयार होके बहुत सारे घर के काम निपटा के फटाफट जाते हैं, लेकिन जब वापस आते हैं तो फिर जो है थकान भी लगती है। एक तो मेरा जो है सर दर्द होने लगता है, हल्का हल्का जो है सर दर्द होता है। तो वापस आकर के चाय रखी है और आप लोगों को मैंने दुल्हन दिखाई। तो वहाँ पे जो है कमरे में लाइट नहीं थी, अंधेरा था, और जो है हल्की सी मैंने जो है वीडियो बनाई थी तो आप सबके साथ शेयर की है। आप लोग बताइएगा दुल्हन कैसी लगी। और अभी जो है यहाँ पे मैंने चाय रखी है तो बस चाय पीऊँगी और इसी के साथ ही इस वाले ब्लॉग को यहीं पर एंड करती हूँ। ये देखो हमारी बिटिया रानी भी आ गई, ये गई थी दवाई लेने। इनके दाने निकले, देखो ये पता नहीं कैसे निकले, इस तरीके से दाने छोटे छोटे। तो ये गई थी दवाई लेने, तो अभी जो है दवाई लेके आई है और अभी मैंने चाय रखी है, तो बस चाय पीऊँगी। सर बड़ा जो है भारी भारी लग रहा है। छोले चावल बनाए थे तो अभी ऐसे ही रखे हैं और बर्तन इधर रखे हैं, सबने खा खा के इकट्ठे किए हैं। तो पहले चाय पीऊँगी, फिर जो है बर्तन साफ़ करूँगी। और इसी के साथ ही अभी जो है ब्लॉग का एंड करती हूँ। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।